नमस्कार, NewsClick में आपका स्वागत है और जानते हैं आज की बड़ी हेडलाइंस। बेहुदा होता योगी आदित्यनाथ का सांप्रदायिक खेल, पश्चिम बंगाल आलू की गिरती कीमतों के बीच किसानों ने की एमएसपी की मांग। दिल्ली पुलिस की 2020 दंगों की जाँच, बद से बदतर होती भ्रांतियाँ। गुजरात हिंदुत्व की प्रयोगशाला बचाने में जुटे हैं modi और आरएसएस। कोरोना अपडेट, देश में 24 घंटे में सत्ताईस हजार दो सौ चौवन नए मामले, 219 मरीजों की मौत। न्यूज चक्र के हालिया अंक में वरिष्ठ पत्रकार अभिसार शर्मा ने उत्तर प्रदेश के सीएम आदित्यनाथ के बेहुदा होते सांप्रदायिक खेल पर बात की। सीएम आदित्यनाथ ने कहा था, 2017 से पहले अनाज सिर्फ उन लोगों को मिलता था जो abbajaan कहते थे। देखिए ये वीडियो।
कल कुशीनगर में एक रैली में मुख्यमंत्री आदित्यनाथ ने कहा कि 2017 से पहले राशन सिर्फ उन लोगों को जाता था जो लोग abbajaan abbajaan करते हैं। यानी कि मुख्यमंत्री आदित्यनाथ कहीं ना कहीं मुसलमानों पर निशाना साध रहे थे। और इसका मकसद साफ है दोस्तों, क्योंकि मुख्यमंत्री आदित्यनाथ जानते हैं कि अगर मुद्दों पर सियासत होगी, अगर मुद्दों पर चुनाव होगी, तो भारतीय जनता पार्टी को 100 सीटें भी नहीं मिलने वाली हैं। मगर जिस तरह का शर्मनाक प्रदर्शन, शर्मनाक बयान कल मुख्यमंत्री आदित्यनाथ ने दिया, वो समझ के परे है और वो अप्रत्याशित है। आपको याद है दोस्तों, आज से कई सालों पहले जब आदित्यनाथ सांसद थे तो उनकी मौजूदगी में उन्हीं के पार्टी या उनके दल के एक व्यक्ति ने कहा था कि मुसलमान औरतों को उनके कब्र से निकालकर उनका बलात्कार करना चाहिए। उनकी मौजूदगी में किसी ने बात कही थी। यह न सिर्फ इस राज्य का बल्कि इस देश का दुर्भाग्य है कि ऐसा शख्स आज की तारीख में मुख्यमंत्री है एक राज्य का, जो इस तरह के सांप्रदायिक तौर पर असहज करने वाले, सांप्रदायिक तौर पर संवेदनशील बयान दे रहा है, क्योंकि वो जानते हैं, वो जानते हैं कि आज की तारीख में मुद्दों पर चुनाव हो जाए तो इन्हें 100 सीटें नहीं मिलने वाली हैं। मैं खुद को दोहरा रहा हूं, मगर हकीकत यही है। और कल, कल जो हुआ ना दोस्तों, उसके सामने कपिल शर्मा का कॉमेडी शो जो है वो फेल हो जाए। ये देखिए, इंडियन एक्सप्रेस में यह विज्ञापन छपा। यह विज्ञापन क्यों छपा मैं आपको कुछ देर बाद बताऊँगा। यह विज्ञापन जिसमें बताया जा रहा था कि मुख्यमंत्री आदित्यनाथ के नेतृत्व में उत्तर प्रदेश किस तरह से तरक्की कर रहा है, मगर इसकी हकीकत यह थी कि इसमें नीचे जो ये दो तस्वीरें हैं आपके स्क्रीन पर, एक तस्वीर है एक फ्लाईओवर की जो कि कोलकाता में है और दूसरी तस्वीर है एक फैक्ट्री की जो अमेरिका में है।
यानी कि उत्तर प्रदेश सरकार के पास विज्ञापन तक के लिए अपनी कोई तस्वीर, अपनी कोई विकास की तस्वीर नहीं है दिखाने के लिए। मैं आपको बतलाना चाहता हूँ मुख्यमंत्री आदित्यनाथ, आपने करोड़ों रुपए खर्च किए विज्ञापन के लिए, मगर जो असली तस्वीरें हैं, जो आपकी पोल खोल रही हैं, जो सही मायने में विज्ञापन है उत्तर प्रदेश की, वो तस्वीरें मैं आपको बतलाना चाहता हूँ। सबसे पहले मैं आपको ये वीडियो दिखाना चाहता हूँ, फिरोजाबाद का वीडियो है। यहाँ पर बेबस मां-बाप को देखिए, अपने हाथों में अपने बच्चों, अधमरे बच्चों को लेकर घूम रहे हैं। डेंगू से त्राहिमाम मचा हुआ है। यह तस्वीर आपका विज्ञापन है। देखिए वीडियो।
शाम को दिखाए के ले गए सिरप पकड़ा दी कल दिन में दिखाए के ले गए सिरप पकड़ा दी चेकअप क्यों नहीं करवा रहे जब बच्चा को तीन दिन से बुखार नहीं उतर रहा तो टहला देते हैं यहाँ से।
कराएँगे क्या फायदा होगा?
चलो।
हैं तो क्या हुआ था? खा लेता लेटरिन करने आ रहा खाना लेटरिन करके आ रहा क्या फायदा है?
कोई कोई दिक्कत कोई आराम नहीं है यहाँ।
आराम नहीं है छाती में दर्द है। तिर्री करा ला तू तिर्री। क्या करेंगे भाई जाकर डायरेक्ट डायरेक्ट।
कुछ और तस्वीरें मैं आपको दिखाना चाहता हूँ जो पश्चिमी उत्तर प्रदेश में सामने लगातार उभर कर आ रही हैं। सबसे पहले आपकी स्क्रीन पर इस बेबस बुजुर्ग महिला की तस्वीर देखिए। अमर उज-, अमर उजाला की तस्वीर है। अस्पताल में बुखार से पीड़ित बच्चे को भर्ती न कर पाने पर रोती वृद्धा, यह है आपकी तस्वीर मुख्यमंत्री आदित्यनाथ। दूसरी तस्वीर देखिए, पीड़ित बोले 700 रुपए में मोबाइल गिरवी रखकर खरीदी दवाएँ, यह आपकी तस्वीर है, आपके राज्य की तस्वीर है मुख्यमंत्री आदित्यनाथ। इस तस्वीर में देखिए, यह औरत बेबसी से रो रही है, रो रही है क्योंकि वो जानती है कि अपने बच्चे को बचा पाना उसके लिए कितना नामुमकिन है। यह है तस्वीर मौजूदा उत्तर प्रदेश की। यहां देखिए, एलएलआर अस्पताल में नवजात को गोद में उठाकर जाँच के लिए ले जाता पिता, जागरण की तस्वीर, यह तस्वीर है उत्तर प्रदेश की। आगे देखिए, बच्चों को जिला अस्पताल परिसर में इस तरह से तीमारदार परेशान होकर पर्चे और दवाओं के लिए भटकते रहते हैं। देखिए मुख्यमंत्री आदित्यनाथ, आपके सामने बेबस इस मां की तस्वीर जो रो रही है, रो रही है। यह तस्वीर आज की तारीख में विज्ञापन है आपके नेतृत्व में जो उत्तर प्रदेश चल रहा है। और बात यहाँ नहीं रुकती, कुछ और तस्वीरें देखिए दोस्तों। नाती को गोद में लेकर आँसू बहाता रहा वृद्ध, दो घंटे बाद मृत घोषित। परिजनों का आरोप, अगर पहले देख लेते तो बच जाती जान, शव लेकर पैदल ही निकल पड़ा वृद्ध। कुछ और तस्वीरें देखना चाहेंगे आप मुख्यमंत्री आदित्यनाथ? तो याद दिला दूँ, जब कोरोना था, जब कोरोना काल था, तब इस तरह से हिंदुओं को मजबूर होकर गंगा के घाट पर अपने परिजनों की लाशों को दफनाना पड़ा था।
क्योंकि आपने तो सांप्रदायिक उन्माद की घोषणा कर दी है, एक तरह से सांप्रदायिक उन्माद आपने छेड़ दिया है। आप abbajaan की बात कर रहे हैं, मगर हकीकत यह है मुख्यमंत्री आदित्यनाथ कि आप हिंदुओं तक को नहीं बचा पाए। ये तस्वीरें देखिए, घाटों पर इस तरह से लाशों को दफन किया गया है। और उस वक्त मुझे याद है आपका प्रशासन घाटों का वीडियो, घाटों की तस्वीर लेने से मना कर रहा था। यह तस्वीर देखिए, रातों रात हाथरस में जब एक लड़की का बलात्कार होता है, रातों रात आपने उसका शव जला दिया, रातों रात आपने उसका शव जला दिया, उसके परिवार को भी उसके अंतिम संस्कार में मौजूद रहने का आपने हक नहीं दिया। यह तस्वीर देखिए, विकास दुबे, गैंगस्टर विकास दुबे, इसने उत्तर प्रदेश के मेरे आठ जवानों को शहीद कर दिया। उनमें से एक शहीद डीएसपी गिड़गिड़ाता रहा आपके सामने कि विकास दुबे की मिली भगत थाना के एक प्रभारी से आपने उसकी बात नहीं सुनी। और बाद में जब विकास दुबे को आपने पकड़ लिया और जब वो आ रहा था तो उसका रास्ते में एनकाउंटर भी हो गया, क्योंकि अगर वो जिंदा पकड़ा जाता तो न जाने कितने सफेद पोशों के राज सामने उभर कर आ जाते। यह तस्वीर आपका विज्ञापन है मुख्यमंत्री आदित्यनाथ, यह तस्वीर आपका विज्ञापन है, आप इससे मुंह कैसे मोड़ सकते हैं बताइए।
पश्चिम बंगाल के आलू किसान गिरती कीमतों की वजह से संकट का सामना कर रहे हैं। 50 किलो आलू की कीमत इस समय सिर्फ दो सौ साठ रुपये है और बावजूद इसके सरकार की तरफ से किसानों को कोई मदद नहीं मिल रही। कोल्ड स्टोरेज में रखे आलू की कीमत करीब पाँच रुपये बीस पैसे है, जबकि यही आलू बाजार में चौदह पंद्रह रुपये किलो के हिसाब से बिक रहा है। इस वजह से किसान भारी नुकसान उठा रहे हैं, क्योंकि उत्पादन का खर्च भी पिछले कुछ सालों में बढ़ा है। पूर्वी बर्धमान जिले के एक आलू किसान विश्वरूप मोंडाल ने NewsClick को बताया कि एक बीघा जमीन पर आलू उगाने में बत्तीस हजार रुपये खर्च हो जाते हैं। मौजूदा मूल्यों पर बंगाल के किसान एक बीघा जमीन पर उगाए आलू को बेचकर सिर्फ बीस हजार आठ सौ रुपये कमा पा रहे हैं, जिससे उन्हें ग्यारह हजार दो सौ रुपये का नुकसान झेलना पड़ रहा है। जबकि पाँच बीघा जमीन पर खेती करने वाले किसानों को करीब छप्पन हजार का नुकसान झेलना पड़ रहा है। इसके लिए सरकार की तरफ से उन्हें सिर्फ पच्चीस सौ रुपये का मुआवजा मिलता है। आलू के इस तरह गिरते दामों की वजह से अब बंगाल के किसानों ने न्यूनतम समर्थन मूल्य यानी एमएसपी की मांग शुरू कर दी है। आमतौर पर यह लोगों में यह धारणा है कि भारतीय पुलिस प्रशासन में प्राथमिकी यानी कि एफआईआर के खरेपन को लेकर बिल्कुल भी भरोसा नहीं किया जा सकता है। प्राथमिकी तथ्यों की शुरुआती रिपोर्टिंग से संबंधित होती है और शिकायतकर्ता के कहने के आधार पर या किसी किसी मामले में पुलिस ने पहली बार में जो कुछ सूचनाएं इकट्ठा की होती हैं उसी के आधार पर होती हैं।
प्राथमिकी के आधार पर बाद में दायर किए जाने वाले मामलों की मजबूती उस छानबीन पर निर्भर करती है जिसके साथ पुलिसकर्मी तथ्यों को दर्ज करते हैं। सबसे बड़ी बात तो यह है कि शिकायतकर्ता आमतौर पर उस समय उत्तेजित होते हैं और जब वे शिकायत करते हैं तो उनकी ओर से तथ्यों को बढ़ा चढ़ाकर पेश करने की संभावना ज़्यादा होती है। दिल्ली दंगों पर पुलिस जाँच में नई नई भ्रांतियाँ सामने आ रही हैं। कड़कड़डूमा जिला न्यायालय के अतिरिक्त सत्र न्यायाधीश, जिसे ए एस जे शॉर्ट में कहते हैं, विनोद यादव ने 28 अगस्त को अपने आदेश में अभियोजन पक्ष की तरफ से बढ़ते जा रहे घटियापन का जिक्र किया। जाँच करने वाले पुलिस अधिकारी सुनवाई के दिनों में अदालत में या वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए उपस्थित नहीं हुए थे। ठीक से सबूत भी नहीं जुटाए गए थे। मामलों को लेकर लोक अभियोजकों को पर्याप्त निर्देश भी नहीं दिए गए थे और पीपी को चार्जशीट का महज एक पीडीएफ संस्करण भेज दिया गया, जिसके आधार पर उन्हें बहस करना था। यह मामला दंगों में आरोपी के रूप में दो लोगों पर मामला दर्ज किए जाने से संबंधित है। द लीफलेट का यह पूरा लेख आप हमारी वेबसाइट NewsClick पर भी पढ़ सकते हैं। अब गुजरात में भी मुख्यमंत्री बदल दिया गया है। नए मुख्यमंत्री का नाम कहीं से भी चर्चा में नहीं था। वह पहली बार के विधायक हैं, उन्हें कोई प्रशासनिक अनुभव नहीं है। उनकी एक ही खासियत है कि वे पटेल समुदाय से आते हैं और अगले साल हो रहे विधानसभा चुनावों के लिए जातीय समीकरण साधने के काम में आएँगे। लेकिन इसी समाज के कई कद्दावर और वरिष्ठ नेताओं को छोड़कर उन्हें मौका देना एक चौंकाने वाला काम है। इससे पहले कि इस कदम के पीछे की राजनीति को समझने की कोशिश की जाए, गोदी मीडिया के रिपोर्टरों के चेहरे से झांक रही बेचारगी की थोड़ी चर्चा कर ली जाए। किसी ने भी नए मुख्यमंत्री भूपेंद्र पटेल की घोषणा के पहले तक इस नाम को सुना भी नहीं था। यह पहली बार नहीं हुआ है, कर्नाटक और उत्तराखंड में हो चुका है। केंद्रीय मंत्रिमंडल में फेरबदल के समय भी यही हुआ। किसी रिपोर्टर को पता नहीं था कई दिग्गज मंत्रिमंडल से बाहर होने वाले हैं। इससे पता चलता है कि सत्ताधारी भारतीय जनता पार्टी से इन रिपोर्टरों का क्या रिश्ता है। उनका काम केवल बधाई के गीत गाने का है और विपक्षी पार्टियों से बदसलूकी करने का है। उनके साथ कोई भाजपा नेता सूचना साझा तक नहीं कर सकता, क्योंकि उसका अपना करियर डूब जाएगा। प्रधानमंत्री modi और गृह मंत्री amit shah के अलावा सूचना लेने देने का अधिकार किसी को नहीं है। भले ही गोदी मीडिया को इसमें कुछ बुरा नहीं लगता हो, भारतीय लोकतंत्र के लिए बहुत बुरा है। सूचनाओं का लेन देन लोकतंत्र के लिए जरूरी है। अनिल सिन्हा का यह पूरा लेख आप हमारी वेबसाइट पर पढ़ सकते हैं। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय द्वारा आज सोमवार 13 सितंबर को जारी आंकड़ों के अनुसार देश में 24 घंटे में कोरोना के सत्ताईस हजार दो सौ नए मामले दर्ज किए गए हैं और 219 मरीजों की मौत हो गई। साथ ही इसी बीच देश में कोरोना से करीब सैंतीस हज़ार छः सौ सतासी मरीज ठीक हुए और एक्टिव मामलों में दस हज़ार छः सौ बावन मामले कम हुए हैं। देश में कोरोना संक्रमण के मामलों की संख्या बढ़कर तीन करोड़ बत्तीस लाख चौंसठ हज़ार एक सौ पचहत्तर हो गई है, जिनमें से अब तक चार लाख बयालीस हज़ार आठ सौ चौहत्तर लोगों की मौत हो चुकी है। देश में कोरोना से पीड़ित सतानवे पॉइंट चौवन फीसदी यानी तीन करोड़ चौबीस लाख सैंतालीस हज़ार बत्तीस मरीजों को ठीक कर दिया गया है और देश में एक्टिव मामलों की संख्या घटकर एक पॉइंट तेरह फीसदी यानी तीन लाख चौहत्तर हज़ार दो सौ उनसठ हो गई है। स्वास्थ्य मंत्रालय की ताज़ा जानकारी के अनुसार देश में कोरोना वैक्सीन की अब तक चौहत्तर करोड़ अड़तीस लाख सैंतीस हज़ार छः सौ तैंतालीस डोज दी जा चुकी हैं, जिनमें से तिरपन लाख अड़तीस हज़ार नौ सौ पैंतालीस वैक्सीन की डोज पिछले 24 घंटे में दी गई। और अधिक जानकारी के लिए और अधिक खबरें पढ़ने के लिए आप हमारी वेबसाइट NewsClick पर जाइए, उसके Facebook page, Instagram page, Twitter को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और खबरों को शेयर कीजिए। शुक्रिया।